सेठ मोहनलाल शहर के एक बड़े व्यापारी थे। सेठ मोहनलाल ने बड़े बेटे अनिल की तो पहले ही शादी कर दी थी। अब वो अपने छोटे बेटे सूरज के लिए लड़की ढूंढ रहे थे। पर सूरज काफ़ी दिनों से शादी के लिए टाल रहा था। कारण था कि सूरज सीमा नाम की लड़की से बहुत प्यार करता था। सीमा एक गरीब परिवार की लड़की थी, इसी वजह से सूरज को डर था कि कहीं वो सीमा के बारे में घर में कहे और शादी के लिए मना ना हो जाए। पर एक दिन सूरज के पिता ने उसे सीमा के साथ बाज़ार में देख लिया और इस बारे में सूरज से बात की।
देखो सूरज बेटा, मैंने तुम्हें किसी लड़की के साथ देख लिया था। हम तुमसे बहुत दिनों से कह रहे हैं कि हमें बताओ कि तुम्हारी नज़र में कोई लड़की है या फिर हम खुद तुम्हारे लिए कोई रिश्ता ढूंढें। अब जब बात सामने आ ही गई है तो तुम हमें बता दो कि वो लड़की कौन है जिसके साथ तुम रेस्टोरेंट में बैठे थे। आ, पापा उसका नाम सीमा है। मैं और सीमा आ, एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं पापा। आ, पर मैं इसलिए आपको उसके बारे में नहीं बता रहा था क्योंकि सीमा की फैमिली हमारे जैसी रिच नहीं है। आ, वो बहुत ही गरीब लोग हैं पापा पर नेचर के बहुत अच्छे हैं। सीमा का नेचर भी बहुत ही अच्छा है। मैं सीमा से शादी करना चाहता हूँ पापा। क्या हुआ जो गरीब है? बेटा तुम तो जानते हो मैंने भी अपनी मेहनत से ही ये मुकाम हासिल किया है। मुझे शादी से कोई ऐतराज नहीं है। बस लड़की अच्छी है, हमें और कुछ नहीं चाहिए। तुम हमें सीमा और उसके माता पिता से जल्दी ही मिलवा दो ताकि हम तुम्हारी शादी कर सकें। Thank you पापा, thank you so much.
Suraj की शादी के लिए सब खुश थे, पर उसका बड़ा भाई और भाभी इस शादी के खिलाफ थे। माँ बाबूजी का तो दिमाग खराब हो गया है। सब मेहमानों और रिश्तेदारों के बीच हमारी बेइज्जती हो जाएगी। अरे कुछ सोच समझकर तो रिश्ता तय करते। गरीब घर में रिश्ता तय करके वो अपना तो नाम खराब ही कर रहे हैं, हमारा भी नाम खराब करेंगे। मैं तो तुम्हें कह रही हूँ, जितनी जल्दी हो सके तुम यहाँ से अलग हो जाओ, वरना हम भी इनके साथ साथ सड़क पर आ जाएँगे।
मैं कुछ समझा नहीं नीलम।
अरे वो गरीब घर की लड़की है। शादी के बाद अगर उसने बाबूजी और सूरज को बहका कर सारी प्रॉपर्टी अपने मायके वालों के नाम कर दी तो बस हम हाथ मलते रह जाएँगे।
तुम ठीक कह रही हो, बस ये शादी हो जाए उसके बाद मैं प्रॉपर्टी में हिस्सा ले लूँगा।
एक काम करेंगे ना, अलग होकर हम किसी बड़े बंगले में रहने चलेंगे। वैसे भी यहाँ रहने का कोई फ़ायदा नहीं। अब गरीब घर में शादी हो रही है तो मैं उस गरीब लड़की के मुँह भी ना लगूं। हमें जो भी करना है जल्दी करना होगा। सूरज के माता पिता सीमा और उसके परिवार वालों से मिले तो सचमुच उन्हें उनका नेचर बहुत अच्छा लगा। बात पक्की हुई और सीमा और सूरज की शादी हो गई। बहू, बन गई खीर। जी माँ जी, बस बनने वाली है। ड्राई फ्रूट डालने रह गए हैं। अच्छा अच्छा। नीलम, सीमा को ड्राई फ्रूट का डिब्बा दे दो। नीलम ही सारी रसोई संभालती है। ये लो, और ध्यान रहे, ड्राई फ्रूट डालने में कंजूसी मत करना। तुमने तो अपने घर में इतना ड्राई फ्रूट देखा ही नहीं होगा, पर हमारे यहाँ हमारे यहाँ किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है।
मेहमानों को खीर खिलानी है तो ड्राई फ्रूट अच्छा होना चाहिए। नीलम ड्राई फ्रूट का डिब्बा देकर मुंह बनाती हुई रसोई से बाहर चली गई। उसका ये व्यवहार बहुत ही गलत था। सीमा को घर में आए दो महीने बीत चुके थे। अनिल और नीलम रोजाना ही अलग घर में जाने की बात कह रहे थे, पर एक दिन सेठ मोहनलाल पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। अचानक एक दिन उनकी फैक्ट्री में आग लग गई और सब कुछ खत्म हो गया। कर्जा उतारने के लिए सेठ मोहनलाल ने सब कुछ बेच दिया, पर अनिल और नीलम बहुत चालाक निकले। किसी को कानो कान खबर नहीं थी कि अनिल पहले ही कमाई के कुछ पैसों से एक बंगला खरीद कर रख चुका था। अनिल और नीलम दोनों ने अपने परिवार के बारे में नहीं सोचा और अलग बंगले में रहने चले गए।
मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि अनिल ऐसा निकलेगा। आज मुसीबत की घड़ी में वो और नीलम हमें अकेला छोड़कर चले गए। कहाँ जाएंगे हम? कुछ ही देर में हमें घर छोड़ना होगा शारदा।
भगवान पर विश्वास रखो, हमारी सबसे बड़ी दौलत हमारा बेटा सूरज और बहू सीमा है। दोनों बच्चे हमारे साथ हैं, हमें और क्या ही चाहिए।
पापा, आप चिंता मत करो, मैं कुछ दिनों में कहीं कोई नौकरी ढूंढ लूंगा। आपने मुझे मेहनत करनी सिखाई है। आप ही तो कहते हो ना पापा कि मेहनत करके इंसान कुछ भी पा सकता है।
तभी सीमा के मम्मी पापा आ जाते हैं। माँ बाबूजी आप?
मोहनलाल जी, कृपया करके हमारे घर चलिए। जब तक आपके रहने का प्रबंध नहीं हो जाता तब तक आप हमारे साथ ही रहोगे। जैसे सीमा हमारी बेटी है, वैसे ही सूरज भी हमारा बेटा है मोहनलाल जी।
सेठ मोहनलाल सीमा के पापा के गले लगकर खूब रोते हैं। आज मुसीबत की घड़ी में सीमा के माता पिता ही उनके काम आ रहे थे। सब लोग सीमा के घर पहुंचते हैं। सीमा के माता पिता भले ही गरीब थे, उनकी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी कि वो सेठ मोहनलाल और उनके परिवार के लिए ज्यादा कुछ कर सकते, पर दुख के समय में सूखी रोटी भी महंगे पकवानों की कमी पूरी करती है और दुख की घड़ी में अपनों का साथ ही व्यक्ति को दुखों से लड़ने की ताकत देता है।
अब बस माँ, पेट भर गया। अब बहुत ही स्वादिष्ट खाना बना था। अब मैं चलता हूँ, किसी को नौकरी के लिए बुला हुआ था।
बहन जी, हम बहुत किस्मत वाले हैं जो हमें आपके जैसे समधी मिले, पर हमारी सीमा अपने ससुराल में कोई सुख नहीं देख पाई, इसी बात का अफसोस है। हम तुम्हें कोई खुशी नहीं दे सके बहू। माँ जी, अपनों का प्यार और साथ ही तो सबसे बड़ी खुशी होती है। आप सब मेरे साथ हो तो मैं बहुत खुश हूँ।
शारदा, अब से बस हमारा एक ही बेटा है, सूरज। अब अनिल से हमारा कोई वास्ता नहीं रहेगा।
अगले कुछ महीनों तक सूरज अपने परिवार के साथ अपने ससुराल में ही रहा, पर वहां उसे किसी भी चीज की कोई कमी नहीं महसूस हुई। उसे और उसके परिवार को बहुत प्यार और सम्मान मिला। कुछ महीनों बाद जब सूरज की नौकरी अच्छी जगह लग गई, तब वहीं पास में ही उन्होंने एक घर किराए पर ले लिया। सूरज और सीमा ने मिलकर अपने परिवार को संभाला और फिर से एक नई जिंदगी की शुरुआत करने की कोशिश की।
तू पागल हो गई है क्या काव्या? उस अर्जुन से शादी करेगी। अरे उसकी हैसियत तो हमारे नौकर जितनी भी नहीं है। लेकिन माँ उसके दिल में प्रेम है, दया है और दूसरों के लिए सम्मान है। अगर आपको अपनी बेटी चाहिए तो आपको मेरी शादी अर्जुन से करवानी ही होगी। काव्या के माता पिता ने उसे बहुत समझाया, लेकिन उसने उनकी एक न मानी। हार कर उन्हें अपनी अमीर बेटी की शादी गरीब अर्जुन से करवानी ही पड़ी। ब्याह कर काव्या अपने गरीब ससुराल आई। उसके साथ शांति ने सबके लिए खाना बनाया। शांति और अर्जुन खाने के लिए ज़मीन पर बैठ गए। तभी काव्या भी उनके साथ ज़मीन पर बैठ गई। अरे, ये क्या बहू, तुम नीचे क्यों बैठ गई? तुम इतने बड़े घर की बेटी ज़मीन पर बैठकर खाना खाती हुई अच्छी नहीं लगोगी। माँ जी, मैं बेटी उस घर की थी, लेकिन अब इस घर की बहू हूँ और यहाँ जैसे सब लोग रहेंगे, मैं भी वैसे ही रहूँगी। कौन कहता है बड़े घर की लड़कियाँ आदर भाव नहीं जानती? हमारी बहू तो सब जानती है। अच्छा अर्जुन, कल काव्या बहू की पगफेरे की रस्म है, इसलिए कल तुम इसे अपने ससुराल ले जाना।
जी माँ।
अगले दिन अर्जुन ऑटो करके काव्या के साथ अपने ससुराल के लिए निकल पड़ता है। उधर उसके ससुराल में काव्या के पिता धनराज अपनी पत्नी रमोला से कहते हैं,
अरे रमोला, अरे आज हमारे जमाई बाबू आने वाले हैं, उनके स्वागत की तैयारियाँ करो भाई।
वो दामाद कहीं का प्रधानमंत्री नहीं है जो उसके आने की तैयारियाँ करूँ। हमारी ही बेटी की मती मारी गई थी जो अच्छे अच्छे घराने के रिश्ते ठुकरा दिए और उस लप्पू से शादी कर ली।
तो क्या हुआ रमोला? हमारा दामाद स्मार्ट है, पढ़ा लिखा है, पैसे का क्या? मेहनत करेगा तो पैसा भी आ जाएगा। चलो अब उठो और दामाद जी के आने की तैयारियाँ करो।
दाल चावल बने पड़े हैं, उसके लिए वही काफ़ी है। और अपनी बेटी के लिए मैं पिज्जा, स्ट्रॉबेरी शेक और बर्गर ऑनलाइन ऑर्डर कर दूँगी। ना जाने इन दो दिन में मेरी बच्ची ने क्या रूखा सूखा खाया होगा। रमोला धनराज की बात नहीं सुनती और मुँह बनाकर वहाँ से चली जाती है। उधर रास्ते में दुकान देखकर अर्जुन ऑटो रुकवाता है। क्या हुआ अर्जुन? ऑटो क्यों रुकवा दिया?
काव्या, शादी के बाद पहली बार तुम्हारे घर जा रहा हूँ तो खाली हाथ थोड़ी ना जाऊँगा। मम्मी जी और पापा जी के लिए कुछ उपहार और मिठाइयाँ ले लेता हूँ।
अरे नहीं अर्जुन, रहने दो, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हारा बेकार का खर्चा हो जाएगा।
तुम्हारी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है काव्या।
फिर अर्जुन ने अपनी सास के लिए एक बनारसी साड़ी और ससुर के लिए घड़ी और साथ में कुछ मिठाई खरीदी। कुछ ही देर में अर्जुन काव्या के साथ अपने ससुराल पहुँच गया। फिर रमोला अपनी बेटी की आरती उतारती है और उसे गले से लगा लेती है, लेकिन अर्जुन के पैर छूने पर भी उसने उसे इग्नोर कर दिया। दामाद जी, आप वहाँ उस कुर्सी पर बैठ जाइए और मेरी बच्ची, आप तो मेरे साथ इस सोफे पर आकर बैठ। रमोला अपने गरीब दामाद को पुरानी सी बेकार कुर्सी पर बिठा देती है, जबकि अपनी बेटी को महँगे सोफे पर बिठाती है। ये देख काव्या को बहुत बुरा लगता है। हाय, मेरी बच्ची दो दिन में ही कितनी मुरझा गई। माँ, ये क्या कह रही हो? वहाँ सब मेरा बहुत ख्याल रखते हैं।
अच्छा रमोला दामाद जी पहली बार ससुराल आए हैं, उनके लिए नाश्ता लेकर आओ भाई।
कुछ देर बाद रमोला एक प्लेट में नींबू पानी और कुछ बिस्किट लाकर अर्जुन के सामने पटक देती है।
रमोला, ये क्या? तुम दामाद के लिए नींबू पानी लाई हो?
अरे इन गरीब लोगों को दूध, रबड़ी, गाजर का हलवा, ये सब शाही चीजें हजम नहीं होती। इनके लिए नींबू पानी ही ठीक है। जल्दी पी लीजिए दामाद जी। दाल चावल बने हुए रखे हैं, फिर वो भी खा लेना। काव्या बेटी, तू मेरे साथ अंदर चल। मैंने तेरे लिए पिज्जा, स्ट्रॉबेरी शेक और बर्गर मंगवाए हैं। बस भी कीजिए मम्मी, आज आपके दामाद का ससुराल में पहला दिन और आप उनकी इतनी बेइज्जती कर रही हैं। वो बेचारे अपनी थोड़ी सी सैलरी में आपके लिए तोहफे लाए और आप उनके साथ ऐसे, छी, अब मैं यहाँ एक पल भी नहीं रुक सकती। चलिए यहाँ से।
अब कोई बात नहीं काव्या, नींबू पानी तो सेहत के लिए कितना अच्छा होता है, और गरीब तो मैं हूं ही, तो इसमें मुझे बुरा नहीं लगा। तो तुम्हें क्यों लग रहा है? अब, मम्मी जी, पापा जी, जो आपने अपनी इतनी संस्कारी बेटी को मेरी जीवन संगिनी बनाया है, मैं आपसे वादा करता हूं, मैं काव्या को हमेशा खुश रखूंगा। मम्मी जी, ये गिफ्ट आपके लिए और कोई भी बात दिल पर मत लीजिएगा। काव्या आपकी बेटी है, वो यहाँ आती रहेगी। अब लेकिन मैं एक गरीब हूं, मेरा यहाँ आना ठीक नहीं रहेगा।
रमोला ने जब गिफ्ट्स खोलकर देखे तो उसमें महंगे तोहफे थे। इतनी महंगी साड़ी और घड़ी देख रमोला को खुद पर बहुत शर्मिंदगी हुई और उसने जाते हुए अपने दामाद को रोका और कहा, ठहरो दामाद जी, मुझे माफ कर दीजिए दामाद जी, दौलत के नशे में मैं चूर हो गई थी। आज आपका अपने ससुराल में पहला दिन है, कम से कम अपनी सास को खातिरदारी का मौका तो दीजिए। मैं अभी आपके लिए अपने हाथों से नाश्ता बनाकर लाती हूँ।
उन सब की कोई जरूरत नहीं है मम्मी जी, आप तो बस हम पर हमेशा अपना आशीर्वाद बनाए रखना।
रमोला ने अर्जुन और काव्या को गले से लगा लिया और उन्हें ढेर सारा आशीर्वाद दिया।
Thanks for watching.